हेलो कृट्स वालकम बैक तुमाइ चैनल किचिन कें कैसे आप लोग आई होप आप अच्छी होगे आज हम लेकर आंगे बहुत ही सॉफ्ट काले ज्वी बन जाते हैं खाने में बहुत स्वाधिश लगते हैं तो चलिए चल्थ है किचिन में बनाना शुल करते हैं अब लोग वीडियो पूरी देखिएगा इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा और प्लेलेश एक्षिन में बहुत सारी प्लेलेश ट्रेंज इने बिजिट करके आप अपनी पसंद की कोई भी नियू वीडियो देख सकते हैं तो चलिए आज की रेच्पी शुरू करते हुआ गुलाब जामून बनाने के लिए ये आदा किल हमावा लिया है जिसको हमने गर्म करके एकदम सौफ्ट बना लिया है ताजा मावा और ये लीक्रोंड और इलाइची हमें चासनी में डालेंगे और ये दो प्यंच हमने नकिंड्र पाउडर लिया है तो इलाइची को कूट कर पाउडर बनाएंगे और यह दो बड़े चमच हमने मैदा ले लिए तो ग्रांस में देखें तो यह 100 ग्राम मैदा है जिसमें आधा किलो खोया में 100 ग्राम मैदा डालेंगे तो देखिए सभी चीजों को त्यार कर लेते हैं सबसे पहले खोया और मैदा को मिक्स करेंगे इसका एक डो बनाकर त्यार कर लेते हैं उसके बाद हम इसके रसगुले बनाएंगे तो इसे एक बड़े बाउल में कर लेते हैं तो देखिए मावा हमारा एकदम सॉफ्ट है इसम परफेक्ट मिली है याँ है नहीं कि अगर इसमें परफेक्ट मेंने होगी तो रशुआगर फटेगा तो इसमें मैना और गीमिलेंगे गढूली को डालकर देखते हैं तो देखेए हैं तो इसमें मै度फेक्ट मिली हुई ए तो चलिए इसी तरीके से सभी रसगुलों को बना कर त्यार करेंगे तो इस्टफिंग भरने के लिए हम इसमें किवल चिरोंजी भरेंगे आप चाहें तो इसमें कोई भी ड्राइरूच डाल सकते हैं तो देखी इसमें बवल आ रहा हैं खोया एकदम परफेक्ट है तो जली इसी तरीके स इसके गोले बना कर त्यार करते हैं तो देखी गुलाब जामुन हमारा सिक्के त्यार हो गया है और बिल्कुल फरफेक्ट सिका है तो देखी रसगुला बहुत अच्छे से बनकर त्यार हुआ है बिल्कुल भी कहीं से भी क्रैक ने हुआ है तो इसी तरीके से सभी को बना कर को त्यार करेंगे तो दिखी गुलाब जामन बनाएं इससे पहले हम चासनी बना लेते हैं तो एक आमने बरतन ले दिया है उसमें चीडिय में ड्व। टाल देंगे और नापकर इसमें हम दो गलास पानी एट करेंगे तो इसकी चासनी को हम तार वाली बिल्कुल भी नई बना राएगी और सुख्याने में बहुत ही टेश्टी लगेंगे तो इसी तरीके से मिक्स कर देते हैं और इस रख देते हैं गैस पड तो चास्नी हमारी मैंंतो होगी उससी पहले हम अपने कुलाब जामण भी बना कर तremos हैं चासनी को mél्ट इसे बहुत अच्छे से गोल करना है, इसमें एक भी क्रैक नहीं रहने चाहिए, तबी यह फटेंगे नहीं हो, बहुत ही पर्फेक्ट हमारे गुलाब जामुन बनकर तयार होंगे, तो दीखिए इस तरीके से हाथ से इसको गोल कर लेंगे, तो दीखिए गुलाब जामुन बन कर हमारा तयार हो गया, इसी तरीके से सभी को बना कर तयार कर लेंगे, तो गुलाब जामन का साइज आप अपनी पसंद से छोटा या बढ़ा कर सकते हैं, तो जले इसी तरीके से सभी को बना कर तयार कर लेते हैं, उसके बाद गुलाब जामन को फ्राइ करेंगे, तो देखी चासनी को भी चक करके देख लेते हैं, चासनी हमारी सही हो गई है या नहीं, तो देखी चासनी हमारी एकदम तयार हो गई है, तो गैस का फ्लेम आफ कर देंगे, और रजगुलों को भी इदर फ्राइ कर लेते हैं, चासनी को ढखकर रख देंगे, चासनी हमारी ज्यादा लाइय घंड कर लिय और दा जुम फूर्व को लिए इसका गी इसका बिल्कुल भी ही फ्लेम नहीं होना चाहिए सकफ करहेंगे इसको इसे इसका टीड से सक जाएंगे लिए गी इसको जब सउस्ख जाएंगे तपर इस पढ़ी आगे कर तो देखी बहुत ही अच्छे लग रहे हैं सुन्दर बहुत लग रहे हैं देखने में गुलाब जामन को हमने फ्राइ कर लिया है देखने में बहुत सुन्दर लग रहे हैं तो सभी गुलाब जामन को चासनी में डाल देते हैं तो देखिए सभी गुलाब जामन को हमने चासनी में डाल दिया है इसको कर्ची से तरीके से हलका सा प्रेस कर देंगे और इनको चासनी में डोबो देंगे और 4-5 गंटे के लिए इने ढखकर रख देंगे तो गुलाब जामू अपने अंदर चास्ने को अब्साइब कर लेंगे तो ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएंगे और बहुत ही रसीले हो जाएंगे तो इक खाने में बहुत स्वादिश लगेंगे ये एक दम देशी मिठाई है सबी पार्टियों में शादियों में गुलाब जामुन जरूर बनता है सबी को बहुत पसंद आता है तो देखी गुलाब जामुन हमारे देखने में बहुत सुन्दर लग रहे हैं खाने में बहुत टेस्टी हैं तो आप लोग भी इस तरीके से जरूर ट्राइ किजिए बहुत ही इजी तरीके से हमने इनको बनाया है गुलाब जावन बनाने के लिए परफेक्ट मेजरमेंट होना बहुत जरूरी है तो आप लोग इसमें हर चीज नापकी डाले तो देखी बहुत ही रसवरे गुलाब जावन बनकर हमारे तयार हो गए हैं तो इस तरीके से आप लोग भी ट्राई कीजिए तो देखी बहुत ही सॉफ्ट बने है तो शर्प करने के लिए इसे एक बावल में ट्रांसफर कर लेते हैं बहुत ही सुन्दर हो बहुत ही टेस्टी हमारे बहुत ही अमीर गुलाब जावन बनकर तयार हुए है तो इस तरीके से आप लोग भी ट्राई कीजिए आई होप आप लोग को हमारी गुलाब जामन की रेस्पी जरूर पसंद आई होगी तो अगर आप लोग को हमारी गुलाब जामन की रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज कमेंच शेक्शन में जरूर बताएं आप लोग को हमारे गुलाब जामन की रेस्पी कैसी लगी और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए जादा जादा फैमली प्रेंट के साथ शेयर कीजिए अगर आप लोग हमारे चैनल पे न्यू है तो प्लीज अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फोन पर तुरंत पहुंश सके एक बार फिर मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ अब तक लिए थैंक्यू बाई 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 टे केर थैंक्स फॉर वाचिंग